Total internal reflection की एप्लीकेशंस हम देखेंगे तो total internal reflection में पहले मैंने डायमंड के बारे में पढ़ाया था, यहाँ पे दूसरा है मिराज। अब ये मिराज क्या है? जनरली इसको हम मृग जड़ भी बोलते हैं। तो ये मिराज क्या है? देखो, जब आप डेजर्ट में जाते हो तब दूर दूर ऐसा फील होता है कि वहां पे पानी है, लेकिन जब आप वहां पे जाओगे तो वहां पे पानी आपको नहीं मिलेगा। समझ में आ रहा है? आपको ऐसा फील होगा वहां पे पानी है और आप जैसे ही वहां पे पहुंचे तो पानी नहीं होता है, फिर आपको दूर, उससे भी दूर दिखता है कि पानी है। तो ये क्यों होगा? देखो, तो मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूं, मान लो यहाँ पे ये डेजर्ट है, ये पूरा डेजर्ट यहाँ पे उसकी सरफेस है। अब डेजर्ट की जो सरफेस होगी उसके सरफेस पे यहाँ पे आपको पता है डेजर्ट में ये जो रेत होती है। अब यहाँ पे क्या होगा, मान लो कोई एक कोकोनट ट्री है, मान लो इस तरह से ये एक कोकोनट ट्री है मान लो, या तो कोई भी दूसरा ट्री डेजर्ट में। तो यहाँ पे जो एक ट्री है और ये जो है यहाँ पे सरफेस, वो डेजर्ट की सरफेस है, मान लो रेत की बनी हुई। अब होगा क्या बच्चों, यहाँ पे जैसे जैसे सन की लाइट पड़ेगी ये सरफेस पे, डेजर्ट की सरफेस पे सन की लाइट पड़ेगी, तो डेजर्ट की सरफेस रेत बहुत गर्म होती है, तो यहाँ पे रेत बहुत ही गर्म होगी, तो ये जमीन के पास, रेत के पास वाली जो हवा होगी वो हवा है ना, वो क्या होगी, रेरर। तो यहाँ पे जो हवा होगी जमीन के पास वो रेरर होगी, यहाँ पे रेरर मीडियम होगा, क्योंकि हवा गर्म होने पे पतली हो जाती है, आपको पता है रेरर बन जाएगी। तो जमीन के पास जो हवा होगी वो रेरर होगी, और जमीन से जैसे जैसे आप ऊपर जाओगे तो ये जो हवा होगी वो डेंसर बनती जाएगी, थोड़ी थोड़ी डेंसर। समझ में आ रहा है? तो थोड़ी थोड़ी क्या बनेगी, वो डेंसर बनेगी। देखो मैं यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूं, नीचे जो है ना वो क्या है, हवा गर्म है, अभी जमीन को टच हुई, और आपको पता है सनलाइट से ये जो रेत होती है ना वो बहुत ही गर्म हो जाती है, तो जमीन को जैसे ही टच करेगी ना हवा, वो गर्म हो जाएगी। लेकिन जैसे जैसे आप ऊपर जाओगे ना बच्चों, इस तरह से देखोगे तो ये जो हवा होगी वो डेंसर बनती जाएगी। तो ऊपर यहाँ पे हवा डेंसर है, देखो इस तरह से। यहाँ पे मैं आपको ये ड्रॉ करके अच्छी तरह से समझ में आया, मैं आपको दिखा रहा हूं ये हवा के एटम्स है। ऊपर देखो मैं डेंसर ड्रॉ कर रहा हूं यहाँ पे ऊपर, और नीचे जो है वो रेरर है। अब क्या होगा बच्चों, आपको मैंने आगे total internal reflection जो पढ़ाया था उसमें आपको मैंने बताया था इस तरह से, यहाँ पे जो मीडियम था वो क्या था, डेंसर मीडियम था, आपको मालूम है। यहाँ पे क्या था, डेंस एयर, और यहाँ पे ऊपर था रेरर मीडियम, आपको ये मालूम है, याद करो डेंसर और रेरर हमने ये पढ़ा था। तो यहाँ पे सेम उसी तरह से यहाँ पे क्या है, रेरर मीडियम, ये रेरर है और ये क्या था, डेंसर। तो जब डेंसर में से लाइट, डेंसर में से लाइट रेरर में जाती है, मैंने आपको बताया था ये यहाँ पे, यहाँ से लाइट निकलेगी और जब रेरर में जाएगी तो वो ज्यादा मुड़ेगी इस तरह से। फिर एक जगह ऐसी आएगी, आपको ये भी मालूम था, वहाँ पे लाइट पैरेलल जाने लगेगी और ये हो जाएगा 90 डिग्री, और इससे आगे वाली जो लाइट है वो तो सभी अंदर ही मुड़ेगी और यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा रिफ्लेक्शन भी होगा साथ में। ये हमने पढ़ा था, याद करो, यहाँ पे हमने पढ़ा था denser to rarer total internal reflection TIR हमने पढ़ा था, डेंसर टू रेरर होता है, ये आपको मालूम है। डेंसर टू रेरर क्या होता है, total internal reflection. अब यहाँ पे क्या होगा देखो बच्चों, सन में से लाइट आएगी ट्री के ऊपर, अब ट्री के ऊपर से वो रिफ्लेक्ट होके फिर यहाँ से जैसे ही लाइट निकलेगी वो लाइट, ये क्या है, कौन सा मीडियम है ऊपर, ऊपर डेंसर है, ऊपर डेंसर है देखो, और नीचे कौन सा मीडियम है, यहाँ पे, यहाँ पे नीचे जो आपको दिख रहा है वो है रेरर, ये रेरर हवा है नीचे। तो जैसे ही सन में से लाइट आई, ये ट्री के ऊपर से लाइट जैसे ही रिफ्लेक्ट हुई, तो यहाँ पे हम खड़े हैं, हम यहाँ पे देख रहे हैं, ये हमारी आईज यहाँ पे, ये हम देख रहे हैं देखो। तो जैसे ही लाइट आएगी ना ट्री के ऊपर से, तो ये डेंसर में से जाएगी नीचे रेरर में। तो होता क्या है बच्चों, यहाँ पे ऊपर ज्यादा डेंसर है, फिर थोड़ा रेरर होगा, फिर और रेरर होगा, फिर और ज्यादा रेरर होगा। तो यहाँ पे क्या होता है, डिसेंडिंग ऑर्डर में होता है, यहाँ बहुत ज्यादा डेंसर, यहाँ पे थोड़ा सा रेरर, यहाँ पे और ज्यादा रेरर, यहाँ पे और ज्यादा रेरर। तो ये जो लाइट होती है ना बच्चों, ये जो लाइट वो इस तरह से टर्न करती हुई ये टर्न करती हुई इस तरह से आती है, ये टर्न कर रही है, देखो मुड़ती हुई, समझ में आ रहा है? ये मुड़ती हुई मुड़ती हुई मुड़ती हुई इस तरह से हमारी आई में जाएगी। और मैंने आपको आगे बताया था, हमारी जो आई है, हमारी जो आई वो क्या देखती है, उसको फील होते हैं स्ट्रेट वे। समझ में आ रहा है? आपके सामने मान लो कोई ऑब्जेक्ट पड़ा है, आप जो रूम में बैठे हो, आप यहाँ पे आपकी आई है ये, और आपकी सा, आपके सामने मान लो कोई इरेजर पड़ा है, आपके सामने ही इरेजर पड़ा है, तो इरेजर में से रे आएगा और आपको दिखेगा यहाँ पे, तो आपको फील होगा ये इरेजर यहाँ पे ही है, आप तुरंत यहाँ से इरेजर को ले सकते हो। तो हमारी आई एनालिसिस क्या करती है कि जहाँ से जो रे आता है ऑब्जेक्ट वहीं पे है, हमको ऐसा फील होता है। तो ये जो रे हमारी आई में गया, ये जो रे हमारी आई में गया, ये रे मुड़ के आया है, वो हमारा दिमाग एनालिसिस नहीं कर पाता है कि ये रे इस तरह से मुड़ के आया है, हमारा दिमाग ऐसा सोच ही नहीं सकता है। तो ये रे इस तरह से आया ना, तो हमारा दिमाग तो क्या सोचेगा, ये रे को अगर मैं स्ट्रेट बनाऊँ, स्ट्रेट इस तरह से स्ट्रेट, तो ये जो रे है ना वो यहाँ से आया है, ऐसा फील होगा हमको। क्या फील होगा, ये जो रे है वो यहाँ से आया है इस तरह से, यहाँ से इस तरह से। तो देखो यहाँ पे ये क्या है, एक ट्री है, उसकी इमेज इस तरह से नीचे दिखी आपको, समझ में आ रहा है? तो होगा क्या बच्चों, आपको इस तरह से जमीन पे ये जो सरफेस है उस पे आपको ऐसा फील होगा कि नीचे पानी है और ये ट्री की इमेज नीचे पानी में दिख रही है। कभी आपको मालूम है जब आप कोई सामने कोई पॉन्ड होता है मान लो, और पॉन्ड के दूसरे किनारे ट्री होते हैं, तो आपको पता है वो ट्री की इमेज नीचे पॉन्ड में पानी में दिखती है। तो आपको कैसा फील होता है कि सामने क्या है, एक ट्री है और उसकी इमेज नीचे पॉन्ड में दिख रही है। तो वे सेम वैसा ही फील होगा यहाँ पे, सेम वैसा ही फील होगा कि सामने एक ट्री है और हम उसकी इमेज नीचे दिख रही है। तो इमेज कब दिख, दिखती है, जब नीचे पानी हो तभी दिखती है। समझ में आ रहा है? तो यहाँ पे मैं आपको एक मिनट, मैं आपको इमेज ही बता दूँ, मिराज की इमेज जो जिससे आपको ज्यादा और ज्यादा अच्छी तरह से फील होगा। देखो मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे, एक मिनट, एक मिनट वेट करना बच्चों। देखो यहाँ पे देखो यहाँ पे मैं आपको बताऊँ, ये आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि यहाँ पे देखो ये एक छोटा सा स्टोन है, पत्थर या तो कोई छोटा सा पहाड़ जैसा है कुछ, यहाँ पे आपको दिख रहा है। देखो ये एक मिराज है। तो आपको यहाँ पे क्या दिखेगा, ये जमीन है। देखो जमीन पे आगे आगे क्या होगा, यहाँ पे आपको दिखेगा साफ कि ये जो छोटा सा पर्वत जैसा है उसकी इमेज नीचे दिख रही है। देखो फिर यहाँ पे क्या है, यहाँ पे भी आपको दिखेगा ये जो पर्वत जैसा है उसकी इमेज यहाँ पे नीचे दिख रही है। देखो तो आपको फील क्या होगा, आप ये जब देखोगे ना लाइव तो आपको फील ये होगा कि भाई ये तो है ना इस तरह से आ, कोई पानी का पॉन्ड होगा दूर दूर। आपको फील क्या होगा, ये इस तरह से पानी का पॉन्ड होगा और वहां पे आप पानी की तलाश में जाओगे, लेकिन वहां पे पानी नहीं मिलेगा। इस तरह का मैं दूसरा एक इमेज भी आपको बता दूं। मान लो रास्ते में भी ऐसा होता है, कभी कभी आप जाते हो ना रास्ते में, तो रास्ते में क्या होता है कि आपको ऐसा फील होता है कि रास्ते में पानी पड़ा हुआ है। देखो यहाँ पे मैं आपको बताऊं, ये आप देख सकते हो यहाँ पे क्या है, ये कार जा रही है, अभी समर का टाइम है, ये जो रास्ता है ना वो बहुत ही गर्म है, तो रास्ता बहुत ही गर्म है तो उसके पास रोड के नज़दीक वाली एयर रेरर होगी, तो आपको ऐसा फील होगा कि यहाँ पे जो कार है और यहाँ पे पानी गिरा हुआ है। देखो कार की वाइट नीचे इमेज भी दिख रही है, देखो यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे रियल में पानी नहीं होता है। ये क्या है, एक मिराज इफेक्ट है। समझ में आ रहा है, यहाँ पे इस तरह से एक मिराज इफेक्ट है और रियल में वहां पे कुछ होता नहीं है। ओके, मैं आपको दूसरी इमेज भी दिखाऊं जिससे आपको और थोड़ा समझ में आए। देखो इस तरह से, इस तरह से भी आपको दिखेगा। ये देखो डेजर्ट में, डेजर्ट में क्या है, ये कैमल सभी सब जा रहे हैं, तो आपको यहाँ पे ऐसा दिखेगा कि एक ये पानी पड़ा हुआ है और ये जो नज़दीक जाओगे तो वो वहाँ पे कुछ पानी नहीं होता है और अप्रैल फूल हो जाओगे आप। तो जनरली इसको मृग जड़ बोला जाता है हमारे हिंदी में। मृग जड़ का मीनिंग, वहाँ पे डेजर्ट में अगर कोई मृग मीन्स हरण को आप भेज दोगे तो वो क्या बेचारा पानी उसको प्यास लगेगी तो उसको ऐसा फील होगा दूर पानी है, तो वो दूर दूर दौड़ के जाएगा और पानी वहां पे नहीं मिलेगा तो वो वहीं पे ही डेजर्ट में ही मर जाएगा। तो मृग जड़, मृग जड़ मीन्स, मृग मीन्स हिरण और उस जल मीन्स पानी, तो उसको देखने वा, दिखने वाला ऐसा एक पानी है जो अप्रैल फूल होता है और वो हमको फूल बनाता है। मीन्स वहाँ पे आप जाओगे तो पानी होता नहीं है, लेकिन ये total internal reflection की हेल्प से आपको ये दिखता है। समझ में आ रहा है? तो यहाँ पे डायमंड के बारे में हमने पढ़ा, फिर यहाँ पे हमने पढ़ा मिराज के बारे में। तो यहाँ पे डायमंड हो या मिराज हो, ये आपको काम नहीं आने वाला है। आप जब इंजीनियरिंग में जाओगे तो आपको मेन काम आएगा ऑप्टिकल Fibres, या तो इंजीनियरिंग मेडिकल में कहीं भी आप जाओगे ऑप्टिकल फाइबर के बारे में तो हमको पढ़ना ही है। चलो यहाँ पे ऑप्टिकल फाइबर जो चीज है वो उसको डिटेल में हम पढ़ेंगे, हमारे लिए ये बहुत ही काम की चीज है ऑप्टिकल फाइबर। लेकिन बच्चों कल का मैं एक बार फिर से थोड़ा रिवीजन करवा दूँ। total internal reflection में एक फॉर्मूला था, total internal reflection में एक फॉर्मूला था साइन सी इक्वल्स टू, आपने कल ये एक फॉर्मूला देखा था, याद है ना, साइन सी इक्वल्स टू। तो हम दो मीडियम का रेशियो लेते थे बाद में, तो यहाँ पे जो दो मीडियम थे वो कौन से थे? ऊपर था एन रेरर मीडियम, ऊपर था एन रेरर मीडियम, नीचे था एन डेंसर मीडियम। ये एक फॉर्मूला था, कल मैंने आपको बताया था। यहाँ पे फिर से रिवीजन हो रहा है, sine C equals to N rarer upon N denser. और मैंने आपको बताया था डेंसर की वैल्यू, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, डेंसर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जितना बढ़ाओगे उतना ही साइन सी की वैल्यू, सॉरी साइन सी की वैल्यू कम होगी। साइन सी की वैल्यू क्या होगी? कम होगी। जितना डेंसर मीडियम का इंडेक्स ज्यादा रखोगे उतना यहाँ पे साइन सी की वैल्यू कम होगी, और साइन सी की वैल्यू कम हुई तो यहाँ पे क्रिटिकल एंगल सी की वैल्यू भी कम होगी, और जितनी क्रिटिकल एंगल की वैल्यू कम उतना ही total internal reflection ज्यादा, total internal reflection ज्यादा। जितना एन डेंसर ज्यादा उतना साइन सी छोटा, उतना सी छोटा, और उतना ही total internal reflection ज्यादा। ये चीज आपको याद रखनी है। ओके, तो अभी मैं आपको पढ़ाऊँगा वो है फाइबर ऑप्टिक के बारे में। चलो फाइबर ऑप्टिक क्या है, देखो यहाँ पे ये काम की चीज है एक। यहाँ पे आपको मालूम है अभी जो रिलायंस के ये जो फाइबर ऑप्टिक के इंटरनेट कनेक्शन आए, फाइबर ऑप्टिक के इंटरनेट कनेक्शन, ये क्या है, चलो हम ये इसके बारे में अभी देखेंगे। फाइबर ऑप्टिक या तो ऑप्टिकल फाइबर जो भी आप बोलोगे। ओके, चलो इसके बारे में, ये मेन है इसकी एप्लीकेशन जो अभी बहुत ही हमें हेल्प कर रही है। यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ ऑप्टिकल फाइबर।
अब ये ऑप्टिकल फाइबर या तो फाइबर ऑप्टिक जो भी आप बोलोगे, अब यहाँ पे एक ट्रांसपेरेंट इस तरह का वायर होता है, ट्रांसपेरेंट, समझ में आ रहा है? ट्रांसपेरेंट मटेरियल से बना हुआ इस तरह से एक वायर होगा। ये वायर हमारा जो हेयर होता है उतना पतला होता है, लेकिन आपको यहाँ पे अच्छी तरह से समझ में आए इसलिए मैं थोड़ा थिक ड्रॉ कर रहा हूँ। हमारे हेयर जितना पतला होता है ये, ओके। और ये है फाइबर ऑप्टिक। अब इसमें क्या होगा बच्चों, देखो जनरली इसमें यहाँ पे पहले ना मैं इसकी एक्सिस ड्रॉ कर देता हूँ। ये जो सिलेंडर ड्रॉ हुआ एक वायर, इसकी ये एक्सिस है, यहाँ पे बीच में मैंने एक्सिस ड्रॉ की है, यहाँ पे एक्सिस ड्रॉ की। अब क्या होगा, यहाँ पे मैंने एक एलईडी रखी है, एलईडी यहाँ पे देखो मैं रख रहा हूँ, एक एलईडी लाइट है, एक एलईडी लाइट है यहाँ पे, इंसिडेंट रे यहाँ पे आएगा, इंसिडेंट रे, इंसिडेंट रे। अब क्या होगा बच्चों, देखो यहाँ से लाइट निकलेगी और ये नॉर्मल के पास पहुंचेगी, तो इंसिडेंट एंगल बनेगा थीटा वन, ये इंसिडेंट एंगल बनेगा थीटा वन। अब लाइट है ना, याद रखो बच्चों, ये रेरर मीडियम था। कौन सा मीडियम है यहाँ पे बाहर? रेरर मीडियम है। रेरर मीडियम से जब ये लाइट एंटर होगी डेंसर में, ये अंदर क्या है? डेंसर मीडियम है। सिंपल सी बात है, देखो अंदर तो डेंसर ही होगा, ये अंदर डेंसर मीडियम है। अब जैसे ही लाइट रेरर में से डेंसर में एंटर होगी तो यहाँ पे जो थीटा वन है, और यहाँ पे क्या होगा बच्चों, यहाँ पे जो थीटा होगा ना, ये थीटा वो छोटा हो जाएगा, जिसको मैं बोलूँगा यहाँ पे थीटा, यहाँ पे R, angle of refraction theta R बोलूँगा, या तो इसको थीटा एफ बोल देता हूँ, चलो थीटा एफ। तो यहाँ पे क्या हुआ बच्चों, अभी आपने क्या देखा, रेरर टू डेंसर देखा है। अभी तो लाइट एलईडी में से निकली, हवा में से वो गई, ये फाइबर के अंदर, फाइबर का जो पतला सा वायर है उसके अंदर ये गई, और ये ट्रांसपेरेंट वायर होता है तो उसके अंदर वो लाइट जा सकती है। तो रेरर टू डेंसर अभी लाइट अंदर पहुँची है।
अब मेन एक चीज मुझे बताओ बच्चों, थीटा वन या तो इसको थीटा आई बोलते हैं, इंसिडेंट एंगल। थीटा आई, यहाँ का थीटा आई ज्यादा ही होगा क्योंकि ये रेरर का एंगल है, तो थीटा आई ज्यादा ही होगा ऑलवेज, और ये डेंसर का एंगल है तो थीटा एफ कम ही होगा ऑलवेज। तो एक चीज याद रखना, मान लो यहाँ पे आपने 30 डिग्री रखा है तो इसकी वैल्यू 30 से तो कम ही होगी, मान लो 25, 20, 15 जो भी होगी। तो यहाँ पे जो एंगल रखोगे आप उससे छोटा ही ये होगा, कौन? थीटा एफ, उससे छोटा ही मिलेगा क्योंकि ये रेरर है और ये है डेंसर। अब क्या होगा बच्चों, देखो अब यहाँ पे मैं एक नॉर्मल लाइन ड्रॉ करता हूं, यहाँ पे एक नॉर्मल लाइन ड्रॉ करता हूं, देखो ये मैंने नॉर्मल लाइन ड्रॉ की, तो आपको इतना यहाँ पे दिखेगा कि भाई ये जो है ना यहाँ पे ये 90 डिग्री है, कितना है बच्चों, ये 90 डिग्री है। तो मुझे एक बात बताओ, ये थीटा एफ ये 90 डिग्री, तो ये क्या होगा? तो आप तुरंत बताओगे कि भाई ये जो है ना वो 90 माइनस थीटा एफ होगा, 90 माइनस थीटा एफ। आप तुरंत बताओगे ये जो जगह होगी वो होगी 90 माइनस थीटा एफ। तो ये है थीटा एफ, ये है 90 माइनस थीटा एफ और ये है 90 यहाँ पे। ओके, तो आपको तो ये समझ में आ गया कि ये एंगल थीटा आई, ये है थीटा एफ और यहाँ पे मिला 90 माइनस थीटा एफ। अब ये जगह पे मैंने आगे आपको बताया था क्रिटिकल वाली पोजीशन। देखो यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि भाई ये जगह क्रिटिकल पोजीशन है, यहाँ पे क्या होगा, ये नॉर्मल है, देखो ये नॉर्मल, ये कौन सा एंगल है, सी, क्रिटिकल एंगल सी, ये सी है क्रिटिकल एंगल सी, और यहाँ पे जो एंगल मिलेगा वो है 90 डिग्री। हमने पढ़ा था total internal reflection में, हमने पढ़ा था कि ये लाइट आएगी, ये लाइट आएगी और ऐसा इंसिडेंट एंगल आप बनाओ, ऐसा इंसिडेंट एंगल बनाओ जिससे ये refraction angle, angle of refraction वो क्या हो, 90 हो। तब क्या होगा, ये जगह के बाद, ये जगह के बाद जो भी रेज जाएँगे वो सभी अंदर ही वापिस रिफ्लेक्ट होंगे, ये क्रिटिकल एंगल के बाद। तो ये क्या है बच्चों, देखो ये है नॉर्मल लाइन, ये है नॉर्मल लाइन और यहाँ पे जो रे आया ये है नॉर्मल लाइन और यहाँ पे जो रे आया ये रे अगर सी या तो सी से बड़ा है, ये एंगल यहाँ पे जो आपको दिख रहा है वो सी क्रिटिकल एंगल या तो सी से बड़ा है तो लाइट अंदर की अंदर ही रहेगी।
लाइट अंदर की अंदर ही रहेगी, वो बाहर नहीं जा पाएगी। तो हमारा टारगेट क्या होगा बच्चों? हमारा टारगेट ये है, यहाँ पे जो एंगल आपको दिख रहा है, कौन सा है वो एंगल? वो है 90 माइनस थीटा एफ एंगल। ये जो एंगल दिख रहा है वो क्या है? 90 माइनस थीटा एफ एंगल। वो कितना रहना चाहिए? ये 90 minus theta F angle C से ज्यादा रहना चाहिए। अगर ये 90 माइनस थीटा एफ एंगल सी से ज्यादा होगा तो, तो जो लाइट आएगी वो अंदर ही रिफ्लेक्ट होगी, अंदर ही रिफ्लेक्ट होगी, वो बाहर निकलेगी ही नहीं। यहाँ पे बाहर निकलेगी ही नहीं, जो लाइट आई वो अंदर ही, अंदर ही रिफ्लेक्ट हुई। समझ में आ रहा है? तो यहाँ पे जो एंगल बना वो कितना बना बच्चों? 90 माइनस थीटा एफ। और यहाँ पे जो रिफ्लेक्शन होगा ना, रिफ्लेक्शन जिसको हम बोलेंगे एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, वो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी कितना होगा? 90 माइनस थीटा एफ। फिर क्या होगा, लाइट यहाँ पे आएगी और यहाँ पे मैं एक नॉर्मल ड्रॉ करता हूँ। यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक नॉर्मल ड्रॉ करता हूँ। तो बहुत सिंपल सी बात है बच्चों, यहाँ पे 90 माइनस थीटा एफ मिला तो यहाँ पे भी क्या मिलेगा, 90 माइनस थीटा एफ। तो फिर से लाइट क्या होगी, अंदर के अंदर ही रिफ्लेक्ट होगी, फिर, फिर इस तरह से अंदर के अंदर ही रिफ्लेक्ट होगी, फिर, फिर इस तरह से अंदर के अंदर रिफ्लेक्ट होगी। तो यहाँ पे जो आपको सिलेंडर दिख रहा है, ये जो वायर दिख रहा है, उसके अंदर ही लाइट रिफ्लेक्ट होते हुए आगे बढ़ने लगेगी, आगे बढ़ने लगेगी और यही लाइट ये वायर में आगे बढ़ेगी। यही जो लाइट है वो ये वायर में आगे बढ़ेगी। लेकिन आपको क्या करना है, 90 माइनस थीटा एफ की वैल्यू क्रिटिकल एंगल से ज्यादा रखनी है। तो मुझे एक बात बताओ, ये angle 90 minus theta F angle जितना ज्यादा हो उतना हमारे लिए बेनिफिशियल है। 90 माइनस थीटा एफ एंगल जितना ज्यादा हो उतना हमारे लिए बेनिफिशियल। क्यों? क्योंकि ये जितना ज्यादा होगा उतना सी से तो ज्यादा ही मिलेगा। मान लो यहाँ पे 90 माइनस थीटा एफ, यहाँ पे थीटा एफ क्या था, थीटा एफ था 25, तो 90 माइनस 25 तो आपको आंसर मिलेगा 65, आंसर मिलेगा 65। 90 माइनस थीटा एफ तो आंसर मिला 65। तो सी की वैल्यू मान लो 30 डिग्री है, क्रिटिकल एंगल मान लो 30 डिग्री है, तो आपको तो 65 आंसर मिला, तो 65 30 से तो बड़ा है, तो total internal reflection होगा। टी I R.
होगा। तो टीआईआर कब होगा? जब 90 माइनस थीटा एफ सी से बड़ा हो। चलो आप उल्टा पकड़ो इसको, 90 माइनस थीटा एफ को अगर मुझे बड़ा बनाना है तो थीटा एफ जितना हो उतना कम रखना पड़ेगा। थीटा एफ जितना हो उतना कम रखना पड़ेगा, क्योंकि 90 में से जितना कम माइनस होगा उतना ही इसका आंसर बढ़ेगा। तो अभी थीटा एफ की वैल्यू 25 है, उसकी जगह पे अगर थीटा एफ की वैल्यू 15 कर दी, 15, तो 90 माइनस 15 आंसर मिल जाएगा 75। तो, तो हमें बेनिफिट हुआ। तो हमें क्या करना है, हमें 90 माइनस थीटा एफ ये पूरी वैल्यू को बढ़ाना है। अगर इसको बढ़ाना है तो थीटा एफ को छोटा करना पड़ेगा। अब दूसरी एक बात, थीटा एफ कैसे छोटा होगा? थीटा एफ छोटा कैसे होगा? ये एलईडी यहां पे रखी है तो इंसिडेंट एंगल कितना है? थीटा आई। अगर यही एलईडी यहां पे रखी होती, यहां पे, तो लाइट इस तरह से जाती, इस तरह से, इस तरह से यहां पे, और थीटा आई क्या होता? छोटा हो जाता। तो 90 माइनस थीटा एफ बढ़ाना है तो थीटा एफ को छोटा छोटा करना पड़ेगा, और थीटा एफ छोटा तब होगा जब थीटा आई को आप छोटा करोगे। तो थीटा आई क्या है? इंसिडेंट एंगल, उसको भी छोटा करना पड़ेगा। तो होगा क्या बच्चों, ये जो एलईडी यहां पे रखी थी, आपने ये एलईडी यहां पे रखी थी, लाइट इस तरह से जा रही थी, यही एलईडी को अगर इस तरह से कर दोगे थोड़ा तो लाइट इस तरह जाएगी, और ये जो एंगल है ना थीटा आई, वो थीटा आई छोटा हो जाएगा। और रेरर टू डेंसर जब जाओगे, रेरर टू डेंसर जब जाओगे तो थीटा आई से थीटा एफ तो बट नेचुरल ये और छोटा होगा। तो यहां पे जैसे 30 था तो ये क्या मिला 25। अब मान लो इसको मैंने 20 कर दिया है तो इस ये मिलेगा मान लो 12, मान लो, समझ में आ रहा है। तो ये 30 का मैंने 20 किया तो ये 25 का मान लो यहाँ पे 12 मिला मान लो। तो हुआ क्या बच्चों, थीटा एफ मुझे और छोटा करना था तो मेरा टारगेट अचीव होने लगा, थीटा एफ जो है वो छोटा होने लगा। लेकिन थीटा एफ छोटा होगा तो ये पूरी वैल्यू बढ़ेगी, और ये पूरी वैल्यू बढ़ेगी तो मेरा बेनिफिट क्या होगा, ये पूरी वैल्यू अगर बढ़ेगी तो सी से मेरा एंगल बढ़ जाएगा, और मेरी जो लाइट है, मैं यहां से जो एलईडी से लाइट भेज रहा हूं वो लाइट अंदर की अंदर ही रहेगी। समझ में आ रहा है? तो यहां पे ये क्या हुआ, total internal reflection. तो ये सीरीज आपको याद रखनी है, ये सीरीज 90 माइनस थीटा एफ को बढ़ाओ, थीटा एफ को छोटा करो और थीटा आई को और छोटा करो, तब आपको ये ऑप्टिकल फाइबर समझ में आएगा। समझ में आ रहा है? दूसरी एक बात मैं आपको बता दूं, तो आप सोचोगे सर ये काम कैसे करता है ऑप्टिकल फाइबर, ये कैसे काम करेगा? देखो मैं आपको बताऊं, यहां पे मान लो आपके घर में एक कंप्यूटर है, आपके घर में एक कंप्यूटर है और दूसरा कंप्यूटर है यहाँ पे मान लो मुंबई में। तो सूरत से मुंबई, यहाँ पे बीच में क्या होता है, फाइबर ऑप्टिक है। सूरत से मुंबई में बीच में क्या है, फाइबर ऑप्टिक है। अब आपने क्या किया है, आपकी स्क्रीन में ए प्रेस किया, यहाँ पे ए जो ए का बटन था वो आपने ए प्रेस किया तो आपको स्क्रीन में ए दिखा। आप चैट कर रहे हो, सामने वाले के साथ चैट कर रहे हो, तो यहाँ पे मान लो आपने ए प्रेस किया, स्क्रीन में ए दिखा। अब हमारा जो कंप्यूटर होता है वो यही ए को बाइनरी में कन्वर्ट करता है। तो बाइनरी में कन्वर्ट हुआ तो ये मिला zero one zero one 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 zero one. तो हमारा कंप्यूटर, हमने ए लिखा तो हमारे कंप्यूटर ने उसको कन्वर्ट कर दिया zero one zero one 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 zero one, उसमें कन्वर्ट कर दिया। अब ये जो लैंग्वेज है ना वो हम नहीं समझ सकते हैं, कंप्यूटर समझ सकता है, क्योंकि कंप्यूटर ए को ये कोड में कन्वर्ट करता है। अब क्या होगा बच्चों, देखो एक सिंपल सी बात है, जब जीरो आएगा तब यहां पे जो एलईडी होती है, यहां पे कन्वर्ट किया जाता है, यहां पे एलईडी होती है वो लाइट नहीं छोड़ेगी, लेकिन वन आएगा तब ये एलईडी लाइट छोड़ेगी, लाइट छोड़ेगी तो यहाँ पे लाइट जाती हुई यहाँ पे रिसीव होगी। सामने क्या होता है, एक डिटेक्टर होता है जो लाइट को रिसीव करता है। तो पहले कुछ टाइम में उसका टाइम फिक्स होता है, पहले कुछ टाइम में लाइट नहीं आई तो ये कंप्यूटर जीरो लिखेगा, फिर वन लाइट आई, एक क्लिक हुआ लाइट आई तो वो वन लिखेगा, फिर जो फिक्स टाइम होता है उसमें लाइट नहीं आई तो ये जीरो लिखेगा, फिर लाइट आई तो ये वन लिखेगा, फिर लाइट आई वन लिखेगा, वन लिखेगा, फिर जीरो लिखेगा, फिर वन लिखेगा। तो यहाँ पे कंप्यूटर को ये सिंबल, सामने वाले कंप्यूटर को ये सिंबल मिलेगा, तो वो उसको एनालिसिस करेगा कि अरे भाई ये तो ए है, तो सामने वाले की स्क्रीन में ए दिखाया जाएगा। देखो ये एक सिस्टम मैंने आपको इजी वे में समझाया कि फाइबर ऑप्टिक क्या करता है। अभी इंटरनेट कनेक्शन जो है ना वो इस तरह से एक जगह से दूसरी जगह ले जाना है लाइट की हेल्प से। तो लाइट की हेल्प से आप कैसे ले जा सकते हो, क्योंकि लाइट तो क्या होती है, ऑन होती है या तो ऑफ होती है, सिंपल सी बात है। तो लाइट में on off means high voltage या तो लो वोल्टेज, लाइट में यही चीज होती है।
समझ में आ रहा है? और बाइनरी में क्या होता है, एक जीरो होता है और एक वन होता है। बाइनरी में दो ही चीज है, कंप्यूटर आपको पता है कंप्यूटर जीरो और वन की लैंग्वेज ही समझ पाता है। तो ए का सिंबल ये है, सामने वाले कंप्यूटर ने लाइट डिटेक्ट की और ये लाइट की हेल्प से उसको ये सिंबल मिला, उसको कन्वर्ट किया ए। तो सोचो बच्चों, लाइट की स्पीड मुंबई और सूरत के बीच का डिस्टेंस मान लो 400 किलोमीटर है। मुंबई सूरत के बीच का डिस्टेंस, ये दो कंप्यूटर के बीच का डिस्टेंस 400 किलोमीटर है। तो लाइट की स्पीड तो क्या है बच्चों, 3 लाख किलोमीटर पर सेकेंड वैक्यूम में। मान लो ये जो मीडियम है, ये जो वायर है, उसमें मान लो 2 लाख किलोमीटर पर सेकेंड भी हम सोच ले, कितना, एक सेकेंड में 2 लाख किलोमीटर। तो बच्चों आप 3-4 बार भी अगर अर्थ को पूरा घूम लोगे ना तो भी 2 लाख किलोमीटर नहीं होता है, सोचो। तो यहाँ पे क्या है बच्चों, यहाँ पे सूरत से मुंबई का डिस्टेंस तो सिर्फ 400 है। तो यहाँ पे क्या होगा, जैसे ही ये क्लिक करेगा तुरंत ही सामने वाले के कंप्यूटर में ये ए दिखता है। ये स्पीड में होता है बहुत ही। और आपको, आपने सुना होगा कि फाइबर ऑप्टिक का इंटरनेट कनेक्शन अगर घर में लिया है तो उसकी स्पीड बहुत ज्यादा होती है। तो उसकी वजह ये है क्योंकि उसमें लाइट जो होती है ना वो मैसेज को ले जाती है। तो ये फाइबर ऑप्टिक एक जगह से दूसरी जगह मैसेज इस तरह से कन्वे करता है फाइबर ऑप्टिक। समझ में आ रहा है? और दूसरी एक बात, यहाँ पे मैंने जो ड्रॉ किया है उसमें मेन तीन एंगल समझने हैं। एक तो बाहर का जहाँ से एलईडी से लाइट जाएगी, ये इंसिडेंट एंगल थीटा आई, जो थीटा आई, ये बॉक्स देखो, ये बॉक्स आप अच्छी तरह से याद रख लेना, ये बॉक्स कि जितनी थीटा आई की वैल्यू छोटी, फिर ये एंगल अंदर जाएगी, ये लाइट अंदर जाएगी, तो उतना ही थीटा एफ, उतना ही थीटा एफ कम, उतना ही थीटा एफ कम, और जितना थीटा एफ कम उतना ये 90 माइनस थीटा एफ जो होगा, जो जिसकी वैल्यू हमें क्रिटिकल से ज्यादा रखनी है, तो उतना ही 90 माइनस थीटा एफ ज्यादा। और हमारा बेनिफिट क्या है बच्चों, हमारा बेनिफिट तो है जितना 90 माइनस थीटा एफ ज्यादा, मीन्स सी से जितना ज्यादा उतना total internal reflection इंक्रीज होगा। समझ में आ रहा है? यही हमारा टारगेट था, तो वो हमने यहाँ पे अचीव कर लिया। फिर दूसरी एक बात मैं बता दूँ बच्चों, यहाँ पे आ, कोई ऐसा सोचेगा कि सर यहाँ पे, यहाँ पे तो बाहर हवा है, चलो आपने हवा में से लाइट को अंदर एंटर करवाई और ये घुस गई फाइबर के अंदर, चलो फाइबर के अंदर घुस गई तो ये फाइबर के ऊपर ये जो वायर होता है ना, फाइबर का वायर, उसके ऊपर क्या है, ये फाइबर का वायर है, उसके ऊपर अभी क्या है, हवा है, यहाँ पे हवा है। तो मैंने आपको बताया था आगे के, अ, total internal reflection वाले टॉपिक में कि यहाँ पे डेंसर होगा, ऊपर हवा होगी, मीन्स रेरर होगा। यहाँ पे डेंसर होना चाहिए, यहाँ पे रेरर होना चाहिए। तो ये लाइट है ना डेंसर, यहाँ पे डेंसर होगा, बाहर रेरर होगा, तो ये लाइट है ना वो क्या फील करेगी, TIR, total internal reflection. तो डेंसर में से लाइट आई और लाइट अंदर ही वापिस मुड़ गई, अंदर की अंदर, जिसको हम टीआईआर बोलते थे। लेकिन ये कब होता है, लाइट डेंसर में से, ये डेंसर में, डे-, डेंसर मीडियम के अंदर ही तब रहती है जब ये डेंसर के बाहर वाला जो मीडियम है ना, उसके आसपास वाला, वो रेरर हो। ये, अ, कंडीशन है। अगर यहाँ पे डेंसर है और इससे भी ज्यादा डेंसर बाहर है, यहाँ पे डेंसर है और इससे भी ज्यादा डेंसर अगर बाहर है, तो लाइट फिर अंदर की अंदर नहीं रहेगी, वो लाइट बाहर निकलने लगेगी, लीक हो जाएगी। क्या हो जाएगी? लाइट बाहर निकल के लीक हो जाएगी। तो ऐसा यहाँ पे होता है बच्चों। अभी ये जो वायर है ना, ये वायर अभी बहुत ही क्लीन दिख रहा है, एकदम क्लीन, इसके ऊपर हवा है। फिर थोड़ा टाइम जाएगा तो ये वायर के ऊपर इंप्योरिटी जमा होने लगेगी। आपको मालूम है आपके घर में जो फैन होता है वो चार पांच महीने के बाद वो फैन को आप कपड़े से साफ करोगे ना, तो फैन के ऊपर एक ऑयली चिकनी हुई, मीन्स ऐसी स्टिकी इंप्योरिटी होती है, ऑयली इंप्योरिटी फैन के ऊपर, फैन की ब्लेड होती है ना, उसके ऊपर स्टिकी इंप्योरिटी होती है। तो यहाँ पे क्या होगा, ये जो वायर होगा थोड़े टाइम के बाद ये वायर पे यहाँ पे वो स्टिकी ऑयली इंप्योरिटी जमने लगेगी। तो यहाँ पे क्या होगा, ये डेंसर है, ये डेंसर थोड़े टाइम के बाद इसके ऊपर इंप्योरिटी जमने लगेगी, तो इसके ऊपर और ज्यादा डेंसर आ जाएगा, इसके ऊपर और ज्यादा डे-, डेंसर ले, लेयर आ जाएगा। तो लाइट क्या होगी, लीक होने लगेगी, लाइट यहां से लीक होने लगेगी। जहां जहां वो इस तरह से कोलाइड होगी वहां पे थोड़ी लीक होगी, यहां पे थोड़ी लीक होगी, यहां पे थोड़ी लीक होगी। तो ये तो भाई लाइट लीक होने लगी तो, तो हमारा मैसेज एक जगह से दूसरी जगह नहीं पहुंचेगा। तो क्या किया जाता है बच्चों, ये वायर के ऊपर, ये वायर के ऊपर एक दूसरा लेयर चढ़ाया जाता है, दूसरा लेयर इस तरह से ये लेयर चढ़ाया जाएगा।
ये लेयर, ये लेयर जो भी मटेरियल का बना हुआ है, ये मटेरियल अंदर वाले मटेरियल से रेरर होगा। तो यहाँ पे क्या होगा, ये जो लेयर होगा ये रेयर, रेरर होगा विथ रिस्पेक्ट टू कोर। ये अंदर वाला जो है ना वो कोर बोला जाएगा, कोर, और बाहर वाला जो कवर है वो क्लेडिंग है, क्लेडिंग। तो बाहर वाला क्लेडिंग होगा, अंदर वाला क्या होगा, कोर होगा, कोर। तो कोर मटेरियल से क्लेडिंग जो होगा, क्लेडिंग वो रेरर होगा। तो अब इसका बेनिफिट क्या है, ये क्लेडिंग के ऊपर जो भी ऑयली इंप्योरिटी को जमना है भले ये ऊपर आ जाए, कोई फर्क नहीं। क्यों? क्योंकि ये तो ऑलवेज डेंसर ही रहेगा और इसके ऊपर वाला लेयर होगा वो तो रेरर ही रहेगा। तो ये जो लेयर है वो क्या होगा, रेरर ही बनकर बन के रहेगा और ये डेंसर ही बन के रहेगा। अब ऊपर जिसको भी जमना है ऑयली इंप्योरिटी को भले ही जम जाए, हमें कोई फिक्र नहीं है। समझ में आ रहा है? तो क्लेडिंग कोर के ऊपर क्लेडिंग क्यों चढ़ाया जाता है? जब आप इंजीनियरिंग में जाओगे आपको पूछेंगे कि फाइबर ऑप्टिक में ये कोर है, उसके ऊपर क्लेडिंग क्यों चढ़ाया जाता है? क्योंकि total internal reflection में एक चीज जरूरी है। क्या जरूरी है कि भाई जिसमें टीआईआर हो रहा है, यहाँ पे टीआईआर हो रहा है, total internal reflection TIR यहाँ पे हो रहा है, वो टीआईआर डेंसर मीडियम में और उसके आसपास कौन सा रहे, रेरर मीडियम रहे, तो ही टीआईआर होगा, वरना तो लाइट लीक होने लगेगी। समझ में आ रहा है? तो होगा क्या, थोड़े देर टाइम के बाद कोर के ऊपर इंप्योरिटी जम ना जाए, इसलिए एक परमानेंट एक उसको कपड़े पहनाए जाते हैं, उसको उस पे एक लेयर चढ़ाया जाता है और उस वो मटेरियल का इंडेक्स, वो मटेरियल का इंडेक्स एन, वो एन क्या होता है, छोटा होता है, और इसका एन क्या होता है, डेंसर का एन इंडेक्स बड़ा होता है। तो परमानेंट अंदर वाला मटेरियल डेंसर ही रहे और परमानेंट बाहर वाला जो लेयर है वो रेरर ही रहे। समझ में आ रहा है? तो ये हुआ पूरा फाइबर ऑप्टिक्स। और इसका दूसरा यूज भी है, देखो आपको मैं बताऊँ, मान लो हमारे बॉडी में एंडोस्कोपी करनी है, तो आपको पता है एंडोस्कोपी में क्या होता है, ये एक फाइबर ऑप्टिक का वायर है, इस तरह का एक वायर होता है फाइबर ऑप्टिक का, और अंदर एक कैमरा रखते हैं, एक कैमरा यहाँ पे छोटा सा, बहुत छोटा सा कैमरा होता है। तो ये फाइबर ऑप्टिक का वायर जो होता है ना, अब देखो आप कोई डोरी से बाँध के कैमरा को अंदर ले गए तो ये कैमरा जो है वो लाइट तो नहीं देगा, अंदर तो हमारे बॉडी में कोई ट्यूबलाइट तो नहीं होती है, अंदर अंधेरा रहेगा, तो कैमरा जो होता है वो फोटो नहीं निकाल सकता है। तो ये कैमरा को फाइबर ऑप्टिक के साथ हमारे बॉडी में अंदर भेजा जाता है। तो जब हम बॉडी में ये अंदर जाएगा तो ये फाइबर ऑप्टिक के अंदर लाइट इस तरह से ये लाइट इस तरह से अंदर आ जाएगी और अंदर क्या होगा, ये पूरी अंदर क्या होगी, लाइट डालेगी, अंदर लाइट डालेगी और एक कैमरा अंदर के फोटोज निकाल लेगा। मान लो हमारे आ, अंदर कहीं अल्सर हुआ है तो हमारे फेस में से वो अंदर जाने देगा ये कैमरा हमारे, तो जैसे ही हमारे अंदर जाएगा कैमरा तो ये फाइबर ऑप्टिक वायर के साथ अंदर जाता है, हमारे माउथ में से ये जाता है कैमरा। तो जैसे जैसे हम आपके माउथ में ये कैमरा अंदर अंदर जाएगा तो वो क्या होगा बच्चों, आपको अंदर क्या अल्सर कौन सी जगह पे है ये सब कुछ आपको अंदर लाइट मिलने की वजह से आपको दिखेगा। समझ में आ रहा है? तो ये बहुत सारे फाइबर ऑप्टिक के यूज है कम्युनिकेशन में तो बहुत ही ज्यादा है। और फाइबर ऑप्टिक है ना बच्चों, आप सभी ने देखा भी है। मैं आपको एक एग्जांपल दूं, अभी मैं आपको बताता हूं। चलो, फाइबर ऑप्टिक वायर आप सभी ने देखा है, कहाँ देखा है वो भी मैं आपको बताऊं, वेट करो एक मिनट। फाइबर ऑप्टिक, हाँ चलो, अब आपने ना इस तरह का एक बल्ब देखा होगा, इस तरह का बल्ब मेले में मिलता है, याद है मेले में मिलता है। नीचे होता है एक लाइट सोर्स, एलईडी रखते हैं, नीचे एलईडी होती है, यहाँ पे नीचे एलईडी होती है और इसके ऊपर पूरे फाइबर्स का बंच यहाँ पे लगा देते हैं। तो होता क्या है, नीचे एलईडी में से लाइट जाती है फाइबर के अंदर। ये देखो, ये लाइट जो है ना वो फाइबर के अंदर गई, फिर यहाँ पे फाइबर खत्म हो गया, यहाँ पे फाइबर खत्म हो गया तो यहाँ से लाइट बाहर निकली। तो ये जितने भी फाइबर्स होता है ना, उसका जो एंड होता है, एंड, ये एंड, वो सभी एंड देखो चमकते हैं। यहाँ पे सभी एंड देखो वो चमकते हैं क्योंकि वहां से लाइट बाहर निकलती है। इस तरह का आपने मेले में देखा होगा या तो कोई गिफ्ट शॉप पे देखा होगा, इस तरह से एक सोर्स होता है, लाइट सोर्स, नीचे कुछ नहीं, एलईडी होती है और ऊपर इस तरह से बहुत सारे फाइबर्स इसमें क्या डाल देते हैं। फिर यही फाइबर में से लाइट जाती है और उसके जो एंड्स होते हैं ना, एंड्स, वहां से वो लाइट बाहर निकलती है तो आपको वो चमकते हुए दिखाई देते हैं, बहुत अच्छा दिखता है ये। और अभी क्या है, ये नाइट लैंप में इस तरह से गिफ्ट आर्टिकल में ये यूज होता है। इस तरह से देखो, ये फाइबर अलग अलग कलर की नीचे एलईडी डाल देंगे और अलग अलग कलर के फाइबर होंगे, समझ में आ रहा है? तो ये इस तरह से गिफ्ट आर्टिकल भी बनाने में इसका यूज होता है, आपने ये देखा होगा। तो याद रखना बच्चों, इसकी एप्लीकेशन पूछे तो ऐसा मत लिख के आना कि नाइट लैम्प बनाने में, ये समझ में आ रहा है? इसकी एप्लीकेशन तो कम्युनिकेशन में, ये एंडोस्कोपी में है मेन इसका यूज, लेकिन ये जो फाइबर होते हैं उसका ये दूसरा घरेलू यूज भी इस तरह से करते हैं, क्योंकि हमारा इंसानी दिमाग तो बहुत ही अच्छा है। ओके, तो इसके अंदर कोई भी डाउट है तो आप मुझे पूछ सकते हो।